नमस्कार, मैं हूं दिव्या, Bihari news में आपका स्वागत है। आज है उनतीस फरवरी, दिन गुरुवार। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। बालू माफियाओं के खिलाफ सरकार का प्लान तैयार। राष्ट्रीय पुरस्कार में बिहार के कलाकारों का चयन। काउंटर से टिकट खरीदने के बाद गुम हो जाने पर जाने रेलवे का नियम। भारत के गगनयान मिशन में नौ हजार करोड़ से अधिक रुपए होंगे खर्च। रोहित शर्मा ने अंडर उन्नीस में चयन के दौरान ही इस कार को खरीदने का बनाया था मन। अब चलिए बढ़ते हैं अब तक के पच्चीस बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। रेलवे में नौकरी की चाह रखने वाले युवाओं के लिए सुनहरा अवसर। रेलवे में नौकरी की चाह रखने वाले युवाओं के लिए अच्छी खबर है। दरअसल युवाओं के लिए रेल व्हील फैक्ट्री में अप्रेंटिसशिप के लिए नोटिफिकेशन जारी किया गया है। ये भर्ती एक सौ बिरानवे सीटों पर की जाएंगी। आवेदन करने की अंतिम तारीख बाईस मार्च दो हज़ार चौबीस है। इच्छुक उम्मीदवार इसके आधिकारिक website R W F dot Indian railways dot G O V dot I N पर जाकर आवेदन फॉर्म को डाउनलोड कर सकते हैं। फिर आपको इसे निर्धारित पते पर भेजना होगा। इस भर्ती के लिए उम्मीदवारों से आवेदन शुल्क के रूप में सौ रुपये लिए जाएंगे। हालांकि जो उम्मीदवार आरक्षित वर्ग से हैं उन्हें इस आवेदन में छूट दिए जाएंगे। इस भर्ती से संबंधित अधिक जानकारी के लिए आप इसके आधिकारिक वेबसाइट और अधिसूचना को जरूर देख लें। Bihari Pehchan में आज हम बात करेंगे Kishore Kunal के बारे में। ये बिहार राज्य से भारतीय पुलिस सेवा अधिकारी रह चुके हैं। इनका जन्म दस अगस्त वर्ष उन्नीस सौ पचास में हुआ था। फिलहाल ये बिहार के प्रसिद्ध मंदिरों में से एक patna के महावीर मंदिर के सचिव हैं। इन्हें इनके सराहनीय कार्य के लिए कई पुरस्कारों से सम्मानित भी किया जा चुका है। वर्ष दो हज़ार आठ में सामुदायिक और सामाजिक सेवाओं में उनके योगदान के लिए इन्हें भगवान महावीर पुरस्कार दिया गया था। आचार्य कुणाल ये पुरस्कार पाने वाले बिहार के पहले व्यक्ति रहे। इसके अलावा इनका चयन भारत के पूर्व मुख्य न्यायाधीश न्यायमूर्ति श्री एम एन वेंकटचलैया की अध्यक्षता वाली जूरी के लिए भी हुआ था। बालू माफियाओं के खिलाफ सरकार का प्लान तैयार। बिहार में बालू माफियाओं के खिलाफ सरकार ने प्लान तैयार कर लिया है। इसकी जानकारी बिहार के उप मुख्यमंत्री विजय सिन्हा ने विधानसभा में दी है। उन्होंने कहा है कि राज्य में अवैध खनन और इससे जुड़े हुए माफिया को बख्शा नहीं जाएगा। राज्य सरकार की ओर से मुख्यालय स्तर पर बालू खनन और इससे जुड़े हुए अवैध माफिया पर निगरानी की हाईटेक व्यवस्था होगी। नई टेक्नोलॉजी के माध्यम से इनकी निगरानी की जाएगी। इसकी शुरुआत जल्द होने वाली है। डिप्टी सी एम ने भी ये जानकारी दी है कि patna जिले में अवैध खनन के खिलाफ कार्रवाई करते हुए बीस लोगों को गिरफ्तार किया गया है। साथ ही पचास गैर निबंधित नाव को जब्त किया गया है। शहर के विकास के लिए आएगी नई पॉलिसी। बिहार के शहरों को नए तरीके से विकसित किया जाएगा। इसके लिए पॉलिसी आएगी। इसका नाम लैंड पुलिंग पॉलिसी होगा। फिलहाल नगर विकास विभाग ने इसके लिए ड्राफ्ट तैयार कर लिया है। वहीं अब जल्द ही कैबिनेट में इसके लिए मुहर लगेगी। इसके बाद इसे लागू किया जाएगा। नई पॉलिसी के अनुसार आम लोगों की जमीन को सरकार अपने कंट्रोल में लेगी। इसके बाद इसके आधारभूत जरूरतों का विकास कार्य किया जाएगा। जमीन के मालिकों को भी इसका लाभ मिलेगा और शहर का व्यवस्थित तरीके से विकास हो सकेगा।
लैंड पूलिंग पॉलिसी में आम लोगों से जमीन लेकर सरकार उसमें जरूरी इंफ्रास्ट्रक्चर का विकास करेगी। इसके बाद लोगों से ली गई जमीन का आधा हिस्सा उन्हें वापस मिल जाएगा। राष्ट्रीय पुरस्कार में बिहार के कलाकारों का चयन। राष्ट्रीय अकेडमी संगीत नाटक ने राष्ट्रीय पुरस्कारों की घोषणा कर दी है। इसमें बिहार के कलाकारों का जलवा देखने को मिला। साल दो हज़ार बाईस से दो हज़ार तेईस के घोषित किए गए संगीत नाटक अकेडमी अवार्ड के मुख्य पुरस्कार के लिए बिहार के पांच कलाकारों का चयन हुआ है। वरिष्ठ लोक गायक भरत शर्मा व्यास को संगीत नाटक अकेडमी अवार्ड दिया जाएगा। इनके बाद मैथिली रंगमंच की अभिनेत्री प्रेमलता मिश्रा को भी इस सम्मान से नवाजा गया है। पिछले छह दशकों से मैथिली रंगमंच में अभिनय कर रही हैं। गायिका नीतू कुमारी, गजल भवन के गायक व संगीतकार सीताराम सिंह, नाट्य लेखक आसिफ अली को भी राष्ट्रीय अवार्ड से सम्मानित किया जाएगा। Bihar Board ने एस टी ई टी में आवेदन का फिर से दिया मौका। बिहार विद्यालय परीक्षा समिति ने एस टी ई टी के लिए आवेदन का फिर से मौका दिया है। आवेदन से वंचित छात्रों को बोर्ड ने ये मौका दिया है। इसके लिए आधिकारिक website W W W dot B S E B S T E T two zero two four dot com slash log in पर आवेदन किया जा सकता है। आप इसके लिए एक मार्च तक आवेदन कर सकते हैं। इसके साथ ही परीक्षा शुल्क को भी एक मार्च तक जमा किया जा सकता है। लेकिन फिलहाल Bihar Board ने परीक्षा की तिथि को जारी नहीं किया है। माध्यमिक कक्षाओं के लिए पेपर एक और उच्च माध्यमिक कक्षाओं के लिए पेपर दो की परीक्षा ली जाएगी। मालूम हो कि पेपर एक और दो दोनों में पास सभी अभ्यर्थियों को S T E T पास का सर्टिफिकेट जारी किया जाएगा। पूरे जीवन भर के लिए इसकी वैधता होगी। शिक्षा विभाग की बैठक में शामिल नहीं हुए कुलपति। शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव के के पाठक के द्वारा बुलाई गई बैठक में कुलपति शामिल नहीं हुए। इस बैठक को विश्वविद्यालय में लंबित परीक्षा की समीक्षा को लेकर बुलाया गया था, लेकिन कुलपतियों ने राजभवन के आदेश को माना और वे इस बैठक में शामिल नहीं हुए। कुलपतियों ने राज्यपाल सह कुलाधिपति के आदेश का पालन किया। शिक्षा विभाग की बैठक में मगध और कामेश्वर सिंह दरभंगा संस्कृत विश्वविद्यालय के प्रतिनिधि के अलावे किसी विद्यालय के प्रतिनिधि यहां नहीं पहुंचे। जानकारी के अनुसार के के पाठक की अध्यक्षता में ये बैठक होने वाली थी, लेकिन के के पाठक खुद भी इस बैठक में नहीं आए। आपको बता दें कि इस बैठक में उच्च शिक्षा निदेशक ने उपस्थित दो विश्वविद्यालय के प्रतिनिधियों के साथ चर्चा की और जरूरी दिशा निर्देश दिए। काउंटर से टिकट खरीदने के बाद गुम होने पर जाने रेलवे का नियम। काउंटर से टिकट खरीदने के बाद उसे संभाल कर रखना जरूरी है। वहीं ऐसा नहीं होने पर बेटिकट यात्री मानकर जुर्माना लगाया जा सकता है। मालूम हो कि ट्रेन के टिकट की तस्वीर के फोन में होने के बाद इसके सहारे ट्रेन में सफर नहीं किया जा सकता। टी टी ई के संतुष्ट होने के बाद टिकट की कीमत के साथ आपको जुर्माना चुकाना पड़ेगा। वहीं काउंटर के लिए गए टिकट को रेलवे के काउंटर से ही कैंसिल किया जा सकता है। ट्रेन के छूटने के आधे घंटे बाद तक टिकट को कैंसिल करवाकर किराए का पैसा वापस लिया जा सकता है। दूसरी ओर अगर आपने ई टिकट लिया है तो उसका प्रिंट आउट अपने पास रखना जरूरी नहीं।
बिहार पैटर्न में आज हम बात करेंगे पुनौरा धाम के बारे में। यह स्थान बिहार के sitamarhi जिले में स्थित है। इसी स्थान पर मां जानकी का जन्म हुआ था, जिस वजह से ये हिंदू धर्म के प्रमुख धार्मिक स्थलों में से भी एक है। इस स्थान से मां सीता की कथाएं जुड़ी हैं। यहाँ पर मंदिर के पीछे एक सरोवर भी है जो जानकी कुंड के नाम से प्रसिद्ध है। ऐसा कहा जाता है कि इस कुंड में स्नान करने पर संतान की प्राप्ति होती है। आस्था का केंद्र होने की वजह से यहाँ कई श्रद्धालुओं की भीड़ लगती है। इस स्थान पर एक प्राचीन पीपल का पेड़ भी आपको देखने को मिलेगा, जिसके नीचे पालकी बनी है। यदि आपको धार्मिक स्थलों पर घूमने का शौक है तो यहाँ आ सकते हैं। बिहार में अब खास नंबर से होगी स्कूली बच्चों की पहचान। बिहार के स्कूलों में पढ़ने वाले बच्चों की अब खास नंबर से पहचान की जाएगी। दरअसल स्कूलों में एडमिशन में होने वाले फर्जीवाड़े को खत्म करने के लिए केंद्रीय मानव संसाधन विकास मंत्रालय ने योजना तैयार की है। इसकी मदद से छात्र और उससे जुड़ी पूरी जानकारी आसानी से ली जा सकेगी। शिक्षा विभाग की ओर से कक्षा एक से लेकर बारहवीं तक के बच्चों को पेन या परमानेंट एजुकेशन नंबर जारी किया जाएगा। इसे लेकर न्यू डायस पोर्टल पर डेटा को अपलोड किया जा रहा है। राज्य सरकार की ओर से उनतीस फरवरी तक you dial portal पर डेटा अपलोड करना होगा। इसके बाद छात्रों की पहचान उसी नंबर से की जाएगी। बिहार में कुल बजट का चौदह फीसदी हिस्सा महिलाओं पर होगा खर्च। बिहार में कुल बजट का चौदह फीसदी हिस्सा महिलाओं पर खर्च किया जाएगा। राज्य के समग्र विकास पर आगामी वित्तीय वर्ष दो हजार चौबीस पच्चीस में उनचालीस हजार करोड़ रुपए खर्च किए जाएंगे। विधानसभा में उप मुख्यमंत्री सह वित्त मंत्री सम्राट चौधरी ने जेंडर बजट की पेशकश की है। इसके अनुसार महिलाओं के समग्र विकास पर उनचालीस हजार करोड़ रुपए खर्च किए जाएंगे। वहीं बता दें कि कुल जनसंख्या में महिलाओं की आबादी करीब चार करोड़ अंठानवे लाख है। ये कुल जनसंख्या का अड़तालीस फीसदी है। इसलिए महिलाओं को मुख्य धारा में लाने के लिए जेंडर बजट तैयार किया गया है। इसे दो भागों में विभाजित किया गया है। पहली श्रेणी में वे योजनाएं हैं जिनमें शत प्रतिशत राशि महिलाओं पर खर्च होंगी, जबकि दूसरी श्रेणी में तीस से सौ प्रतिशत तक राशि महिलाओं पर खर्च होंगी। बिहार में छह फोर लेन और सिक्स लेन सड़क होंगे चालू। बिहार में छह फोर लेन और सिक्स लेन सड़क इस साल चालू हो जाएंगे। राज्य में करीब छह परियोजनाओं पर इस साल आवाजाही शुरू हो जाएगी। इनमें six lane Patna ring road का Kanhauli, Ramnagar, Bakhtiyarpur, Mokama four lane, Marenpur, Purnia, Araria, Galgalia, Pipra, Kothi, Motihari, Raxaul और पटना गया डोभी सड़क है। इसके चालू हो जाने के बाद बिहार के सुदूर इलाकों से पाँच घंटे में पटना पहुंचना संभव हो जाएगा। इससे राज्य का सांस्कृतिक और आर्थिक दोनों ही तौर पर विकास होगा। अन्य राज्यों से बिहार की कनेक्टिविटी भी बेहतर हो जाएंगी। बिहार में सैकड़ों लोगों को वापस मिले खोए हुए मोबाइल फोन। बिहार पुलिस ने ऑपरेशन मुस्कान की शानदार पहल की है। इसके तहत कई लोगों को उनके खोए हुए मोबाइल फोन वापस लौटाए गए हैं। साल दो हज़ार तेईस में दो करोड़ पचपन हजार रुपए के मोबाइल फोन सेट लोगों को वापस किए गए हैं। जी आर पी पटना ने बीते दिन एक सौ एक मोबाइल फोन उनके असली मालिकों को लौटाए हैं।
इन मोबाइल सेट की कीमत करीब पंद्रह लाख पंद्रह हजार रुपए है। ऑपरेशन मुस्कान के अंतर्गत पुलिस ने एक जनवरी से अब तक एक हजार तीन सौ सैंतीस फोन को रिकवर किया है। इसके बाद एक मोबाइल फोन को उनके असली मालिकों को वा, वापस लौटा दिया गया है। आने वाले एक से दो दिनों में बारिश के आसार। प्रदेश के कुछ हिस्सों में चक्रवाती परिसंचरण का क्षेत्र बना हुआ है। साथ ही पश्चिमी विक्षोभ का असर भी देखने को मिल रहा, जिस वजह से दो और तीन मार्च को प्रदेश के कई जगहों पर बारिश की संभावना जताई जा रही है। वहीं उत्तरी दक्षिणी भाग में तो कुछ जगहों पर हल्की बारिश के साथ में गर्जन की भी संभावना है, इसलिए किसानों को अलर्ट रहने की सलाह भी दी जा रही। हालांकि प्रदेश में आज का मौसम शुष्क रहने की संभावना जताई गई है। प्रदेश में आज का अधिकतम तापमान की बात करें तो अधिकतम तापमान अट्ठाईस से तीस डिग्री और न्यूनतम तापमान बारह से चौदह डिग्री रहने की संभावना है। बिहार के लाल ने शो में भोजपुरी का बढ़ाया मान। बिहार के लाल भोजपुर के रहने वाले सम्राट कुमार ने संगीत के भोजपुरी की अलग पहचान बनाई है। दरअसल दूरदर्शन पर आने वाले शो अमृत कलश सिंगिंग में इन्होंने भोजपुरी होली निर्गुण गाकर परंपरागत भोजपुरी की पहचान को वापस दिलाने में अपना योगदान दिया है। कैलाश खेर ने इन्हें अमृत कलश देकर सम्मानित किया है। आपको बता दें कि सम्राट को बचपन से ही संगीत का शौक रहा है। वे इस शो को लोकगीत और क्षेत्रीय गीत को बढ़ावा देने के लिए बॉलीवुड के दिग्गज गायक कैलाश खेर ने लाया है। तेजस्वी यादव का khagaria में फूलों से हुआ स्वागत। बिहार विधानसभा के नेता प्रतिपक्ष जन विश्वास यात्रा के दौरान khagaria पहुंचे। यहां आर जे डी के कार्यकर्ताओं ने उनका फूलों से स्वागत किया। तेजस्वी यादव पर जे सी बी से फूलों की वर्षा की गई। कार्यकर्ताओं ने तेजस्वी यादव जिंदाबाद के नारे लगाए। वहीं पूर्व डिप्टी सी एम ने लोगों की भीड़ को देखकर उत्साहित होकर अपने अंदाज में हाथ जोड़कर सभी का अभिवादन किया। khagaria में तेजस्वी यादव के समर्थकों का सैलाब उमड़ पड़ा। नेता प्रतिपक्ष ने लोगों से तीन मार्च को महागठबंधन की रैली में शामिल होने की अपील की है। उन्होंने कहा कि patna पहुंचकर संदेश दे कि बिहार की आवाज तेजस्वी और लालू के साथ है। कांग्रेस ने बागी विधायकों की सदस्यता रद्द करने की की मांग। बिहार में कांग्रेस के दो विधायकों ने भाजपा का दामन थाम लिया है। इसके बाद कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष अखिलेश सिंह ने विधायकों की सदस्यता रद्द करने से संबंधित पत्र अध्यक्ष को सौंपे हैं। इनके खिलाफ कार्रवाई की मांग की गई है। अखिलेश सिंह ने भाजपा पर जमकर हमला बोला है। कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष ने कहा है कि हमारे विधायक तोड़े गए हैं, ऐसे ही दूसरों के विधायक भी तोड़े जाएंगे। फिलहाल हम लोग चुप हैं, लेकिन जो जैसा करेगा वे वैसे ही भरेगा। एक्शन नहीं होने पर कोर्ट का दरवाजा खुला हुआ है। मालूम हो कि कांग्रेस के विधायक सिद्धार्थ और मुरारी गौतम भाजपा में चले गए हैं। इसके बाद बिहार के साथ ही देश भर के सियासी हलचल तेज हो चुकी है। मायावती की पार्टी बिहार में चालीस सीटों पर लड़ेगी चुनाव। मायावती की पार्टी ने बिहार में अपने उम्मीदवारों का ऐलान कर दिया है। लोकसभा चुनाव में वापस चालीस सीटों पर चुनाव लड़ेंगी। बहुजन समाज पार्टी के केंद्रीय प्रभारी व राज्यसभा से सांसद रामजी गौतम ने राजधानी patna में लोकसभा चुनाव को लेकर ऐलान किया है। उन्होंने कहा है कि बक्सर सीट पर बी एस पी के बिहार प्रभारी रहे अनिल सिंह प्रत्याशी होंगे। बाकी उनचालीस सीटों पर एक सप्ताह के अंदर प्रत्याशियों के नाम की घोषणा की जाएगी। बी एस पी के नेता ने कहा है कि बसपा ने सभी सीटों पर सामाजिक समीकरण को देखने के बाद उम्मीदवारों को उतारना तय किया है।
भारत के गगनयान मिशन में नौ हज़ार करोड़ से अधिक रुपए होंगे खर्च। भारत का कदम अंतरिक्ष की ओर बढ़ रहा है। इसी कड़ी में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने चार एस्ट्रोनॉट्स से देश को परिचय कराया है। इसमें ग्रुप के captain Prashanth Balakrishnan Nair, group captain Ajit Krishnan, group captain Angad Pratap और विंग कमांडर शुभांशु शुक्ला हैं। बताया जाता है कि ये वायु सेना के फाइटर हैं। इन्हें हर तरह के फाइटर जेट्स के बारे में जानकारी है। ये चारों अंतरिक्ष में जाने की तैयारी कर रहे हैं। इसरो के अनुसार गगनयान का उद्देश्य है कि एल ई ओ में स्वदेशी क्षमता का प्रदर्शन हो सके। आपको बता दें कि भारत के इस मिशन में नौ हजार तेईस करोड़ रुपए खर्च होने वाले हैं। रोहित शर्मा ने अंडर उन्नीस में चयन के दौरान ही इस कार को खरीदने का बनाया था मन। भारतीय क्रिकेट टीम के कप्तान रोहित शर्मा के बचपन के कोच ने एक स्टोरी का खुलासा किया है। दिनेश जवाहरलाल ने बताया है कि बचपन से ही रोहित शर्मा का आत्मविश्वास काफी अधिक था। पहली बार अंडर उन्नीस में चयन हो जाने के बाद रोहित शर्मा मर्सिडीज कार को खरीदना चाहते थे। उन्होंने अपने कोच से इस कार को खरीदने का वादा भी किया था। इस किस्से को सुनने के बाद सभी यही कह रहे हैं कि आत्मविश्वास होने के बाद हम जिंदगी के किसी भी मुकाम को हासिल कर सकते हैं। रोहित शर्मा के आत्मविश्वास ने ही उनके जीवन को बदलने में अहम योगदान दिया है। कई कारणों से दर्ज है भारत के इतिहास में आज की तारीख। आज के दिन वर्ष दो हज़ार आठ में प्रसिद्ध साहित्यकार डॉक्टर बच्चन सिंह को अनुवाद के लिए साहित्य अकेडमी पुरस्कार दिया गया था और भारतीय मूल की इक्कीस वर्षीय छात्रा रीचा गंगोपाध्याय ने न्यू जर्सी में हुई छब्बीसवीं सालाना सौंदर्य प्रतियोगिता में मिस इंडिया यू एस ए दो हज़ार सात का खिताब जीता था। आज के दिन वर्ष उन्नीस सौ बत्तीस में सी एस शेषाद्री का जन्म हुआ था। ये भारत के एक प्रसिद्ध गणितज्ञ थे। आज के दिन वर्ष उन्नीस सौ चार के भारतनाट्यम की एक प्रसिद्ध भारतीय नृत्यांगना रुक्मिणी देवी अरुंडेले का जन्म हुआ था। आज के दिन वर्ष अठारह सौ छियानवे में मोरारजी देसाई का जन्म हुआ था। ये भारत के एक स्वाधीनता सेनानी और देश के छठे प्रधानमंत्री थे। आज के वायरल खबर में हम बात करेंगे भारत सरकार के एक बॉटनेट सफाई केंद्र के बारे में। सोशल मीडिया पर कई ऐसी खबरें हैं जो वायरल होती रहती हैं। इनमें से कई खबरें सही होती हैं तो कई खबरें फर्जी भी रहती हैं, लेकिन सोशल मीडिया पर वायरल हो रही खबरों की सत्यता की जांच करना बेहद ही जरूरी होता है। अब इसी कड़ी में मैसेज के जरिए एक और वायरल हो रहे खबर की जानकारी सामने आई है। दरअसल इस मैसेज के जरिए कहा जा रहा है कि भारत सरकार ने नेटवर्क और सिस्टम को नुकसान पहुंचाने वाले मालवेयर और बॉटनेट की जांच के लिए साइबर स्वच्छता केंद्र की स्थापना की है। आपको बता दें कि खबर पूरी तरह से सही है। दरअसल ये केंद्र at the rate G O I underscore math Y K at the rate underscore digital India का हिस्सा है। इसका लक्ष्य है सुरक्षित साइबर स्पेस बनाना और बॉटनेट संक्रमण की पहचान करना। पी आई बी ने भी इसे अपने सोशल मीडिया अकाउंट पर इस संबंध में जानकारी साझा की है।
सिर्फ सौ रुपए की दवाई से कैंसर की बीमारी में मिलेगी मदद। सिर्फ सौ रुपए की दवाई से कैंसर का इलाज संभव है। मुंबई में स्थित टाटा इंस्टीट्यूट कैंसर रिसर्च और इलाज का केंद्र है। इसकी इसकी ओर से दावा किया जा रहा है कि कैंसर को दोबारा होने से रोकने की दवा की खोज हो गई है। ये बीमारी के होने के खतरे को कम कर देगा। बताया जाता है कि दस साल मेहनत करने के बाद डॉक्टरों की टीम ने इस गोली का निर्माण किया है। ये गोली दूसरी बार बीमारी के होने के खतरे को कम करेगी। साथ ही रेडिएशन और कीमोथेरेपी के इलाज को भी पचास प्रतिशत तक कम कर देगी। इस नई गोली के बारे में दावा किया जा रहा कि ये अग्नाशय, फेफड़े और मुंह के कैंसर में काफी प्रभावी हो सकती है। फिलहाल इसे खाद्य सुरक्षा और मानक प्राधिकरण से मंजूरी का इंतजार है। गूगल मैप का ये शानदार फीचर। गूगल मैप्स में गूगल ने एक खास फीचर को शामिल किया है जिसका नाम है ग्लैंसबल वाइल नेविगेटिंग। इस फीचर की मदद से आपको बार बार अपने फोन को अनलॉक करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। फोन अनलॉक किए बिना ही आप इससे अपने रास्ते को ढूंढने में मदद ले सकते हैं। इस फीचर की मदद से आप स्क्रीन पर ही रूट का पूरा ओवरव्यू स्टार्ट बटन दबाए बिना ही देख सकेंगे। आई ओ एस यूजर में इस फीचर का यूज करने के लिए लाइव एक्टिविटीज का प्रयोग भी किया जा सकेगा। बता दें कि इस फीचर का ऐलान पिछले साल फरवरी के महीने में ही हुआ था, लेकिन अब इसे सभी यूजर के लिए पेश कर दिया गया है। हम प्रतिदिन आपसे पांच ऐसे जरूरी सवाल पूछेंगे और उसके जवाब बताएंगे जो कि बी पी एस सी, बिहार पुलिस दरोगा समेत एस एस सी जैसे अन्य प्रतियोगी परीक्षाओं में काम आएंगे। सवाल इतिहास, बिहार स्पेशल, विज्ञान, current affairs और भूगोल से रहेंगे। पूछे गए पांच सवालों में आपने कितना सही उत्तर दिया ये हमें कमेंट करके जरूर बताएं। तो हमारा पहला सवाल है, हाल ही में किस तिथि को विश्व एन जी ओ दिवस दो हज़ार चौबीस मनाया गया है? ऑप्शन ए है पच्चीस फरवरी, ऑप्शन बी है छब्बीस फरवरी, ऑप्शन सी है सत्ताईस फरवरी, ऑप्शन डी है अट्ठाईस फरवरी। इसका सही उत्तर है सत्ताईस फरवरी। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किस योजना के तहत पाँच सौ चौवन रेलवे स्टेशनों के पुनर्विकास की आधारशिला रखी है? ऑप्शन ए है रेलवे सुरक्षा योजना, ऑप्शन बी अमृत भारत स्टेशन योजना, ऑप्शन सी है रेलवे साफ सफाई योजना, ऑप्शन डी है रेलवे विकास योजना। इसका सही उत्तर है अमृत भारत स्टेशन योजना। हरियाणा राज्य सरकार ने स्तन कैंसर का शीघ्र पता लगाने के लिए कौन सा कार्यक्रम शुरू किया है? ऑप्शन ए है सवेरा, ऑप्शन बी है महिला स्वास्थ्य, ऑप्शन सी है कैंसर मुक्त, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। इसका सही उत्तर है सवेरा। nalanda विश्वविद्यालय की सर्वप्रथम पहचान निम्न में से किसने की थी? ऑप्शन ए अलेक्जेंडर कनिंघम ने, ऑप्शन बी स्पूनर ने, ऑप्शन ऑप्शन सी है मार्टिमर व्हीलर ने, ऑप्शन डी है विलियम जोन्स ने। इसका सही उत्तर अलेक्जेंडर कनिंघम ने। राजगीर में रोपवे का निर्माण किस देश की सरकार के सहयोग से किया गया है? ऑप्शन ए है चीन, ऑप्शन बी है जापान, ऑप्शन सी है श्रीलंका, ऑप्शन डी है मॉरिशस।
इसका सही उत्तर है जापान। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत सारे लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिखकर दिया था। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया उनके नाम है राजकिशोर महतो, राजीव कुमार, पवन सिंह, उमेश ऋषिदेव, पवन सिंह, शोभानंद ठाकुर, बबलू भगत, अभिषेक कुमार, कृष्णा प्रसाद, मोहम्मद साकिर हुसैन, भरत प्रसाद, अतीक खान, सादुल्ला पालवी, रंजीत मिश्रा, पंकज कुमार, नवल किशोर झा, धीरेन्द्र कुमार शाह। इसके साथ ही बढ़ते आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, बिहार में कौन सा धार्मिक स्थल आपका पसंदीदा है? आप अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। बिहार के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहे Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं तो चैनल को लाइक करना और सब्सक्राइब करना। अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।